शनिवार को आए exit poll में हरियाणा में congress को स्पष्ट बहुमत मिलने की बात कही गई है। exit poll में इनेलो की सीटें जेजेपी से ज्यादा बताई गई हैं। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपिंदर सिंह हुड्डा ने exit poll पर भरोसा जताते हुए कहा कि congress करीब 60 सीटों के साथ हरियाणा में सरकार बनाएगी।
नहीं, ठीक है उनका अंदाज़ा। मैं भी मेरा समझता हूँ 60 + 5 - 4 ऐसे 3 4 60 के आसपास जो है ना सीट का मेरे को जो इन्फॉर्मेशन मिली है वो है, मतलब कंफर्टेबल मेजोरिटी, अच्छे भारी बहुमत से congress की सरकार बन रही है।
सर, ये तो exit poll था, आपने भी ग्राउंड रिपोर्ट अब सुबह से घूम रहे जी,
exit poll की बेस नहीं कर रहा हूँ मैं अपने बेस पे बता रहा हूँ। exit poll का तो उनका काम है।
60 से ऊपर,
60 के आसपास, 60 से ऊपर भी हो सकते हैं, एक दो कम भी हो सकते हैं।
कई exit poll में congress को स्पष्ट बहुमत मिलने की भविष्यवाणी के बावजूद हरियाणा के मुख्यमंत्री नायाब सिंह सैनी को भरोसा है कि bjp लगातार तीसरी बार सरकार बनाएगी।
पूरे बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी, 8 तारीख को आएगी, पूर्ण बहुमत के साथ आएगी। हमें पूरा विश्वास है हरियाणा के लोगों ने जो पिछले 10 वर्षों में कार्यों को देखा है, हर वर्ग के लिए काम हुए हैं। हरियाणा को क्षेत्रवाद से मुक्ति दिलाई है, हरियाणा को परिवारवाद से मुक्ति दिलाई है, हरियाणा से जो भेदभाव होता था उससे मुक्ति दिलाने का काम हमारी सरकार ने 10 वर्षों में किया है।
Jammu-Kashmir के exit poll में national conference और congress के गठबंधन को बढ़त दी गई है। दूसरे नंबर पर bjp और तीसरे नंबर पर पीडीपी को बताया जा रहा है। exit poll में एनसी congress गठबंधन को बहुमत मिलने की उम्मीद जताई गई है। national conference के नेता उमर अब्दुल्ला ने एक्स पर पोस्ट में exit poll के नतीजों को खारिज कर दिया है और कहा कि काउंटिंग के बाद के नतीजे ही मायने रखेंगे। जम्मू-कश्मीर congress के प्रमुख तारिक अहमद कर्रा ने exit poll पर कहा कि ये एक ऐसी सरकार के लिए अपील है जो विभाजनकारी ताकतों और नफरत फैलाने वालों के खिलाफ खड़ी होगी।
इस वक्त का जो वोट है, अलायंस को जो फेवर मिल रहा है, जो वोट दिया जा रहा है, वो एक तो पॉलिटिकल लेवल की जो बातें हमने बताई उसके लिए और अपने जेन्युइन ग्रीवांसेस को रिड्रेस करने के लिए, that is the people's hope. और हम पूरी तरह से इस चीज़ की उम्मीद रखते हैं कि आइंदा आने वाली सरकार जो है वो इस अलायंस की ही होगी।
आवामी इत्तेहाद पार्टी के अध्यक्ष और सांसद इंजीनियर रशीद ने लोगों से 8 अक्टूबर तक इंतजार करने और exit poll पर भरोसा नहीं करने की अपील की है।
Everybody is at liberty to have an exit poll. They know better what was the criteria. So people have voted. Let us wait till 8. I never have relied on exit polls. Did anybody predict me winning Baramulla parliamentary elections? Nobody. I was in jail. The least I could watch that हमारा तो कोई नाम भी नहीं लेता था। Anyway, people have voted. Let us wait till 8.
भले ही कई exit poll में congress national conference को बहुमत मिलने का अनुमान लगाया गया हो, लेकिन जम्मू-कश्मीर BJP के प्रमुख रविंदर रैना ने भरोसा जताया कि जब 8 अक्टूबर को नतीजे आएंगे तो BJP को बहुमत मिलेगा।
भारतीय जनता पार्टी ने पूरी ताकत के साथ, पूरे संगठन की मेहनत के साथ चुनाव लड़ा है और हमें विश्वास है कि जम्मू-कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर कर आएगी। अलग अलग टेलीविजन चैनल्स पर जो exit poll के सर्वे भी आ रहे हैं, मेरा मानना है कि 8 तारीख को जब रिजल्ट्स आएंगे, यकीनन भारतीय जनता पार्टी की शानदार जीत होगी।
haryana और जम्मू-कश्मीर विधानसभा चुनावों के नतीजे 8 अक्टूबर को आएंगे।